हेलो फेंज, वेलकम टू क्रियंकास कीचन, आज हम बनाएंगे ब्रेकफास्ट के लिए एक हेल्दी रेसिपी, ओ है ओट्स छिल्ला, तो छलो देखते हैं, ए ओट्स छिल्ला बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवशक्ता होगी, एक कप ओट्स, अधा कप बही, चिल्ला सिखने के लिए पेल, कटी हुई हरी मेच, अधरक और लसन की पेस्ट, जिरा पाउदर, हल्दी, नमक और तटा हुआ हरा बनिया, तो छलो देखते हैं, ए ओट्स चिल्ला कैसे बनाना है, ओट्स सिल्ला बनाने के लिए सबसे बहले ओट्स को हलका सा बूनना है, इसको रोस्ट करना है, उसके बार इसकी पाउडर बनाना है, चलो अभी हम ए ओट्स को मून देखें, इदर मैंने पैन गरव करने के लिए रखा है, इसमें डालेंगे ओट्स, ओट्स को मिडियम ग्रास पर हम थोड़ा रोस्ट करेंगे, और इसमें मैं जो ओईल यूज करने वाली हूँ, ओभी ओली ओईल है, देखो यह रोस्ट हो गए है, फलते से बून लए है, मैं आवे इसको निकालते हो, तो चलो इसको थोड़ा थंडा होने देते हैं, थंडा होने के बाद, मिक्सर में इसकी पाउडर बनाते है, देखो इसी तरह से ओट्स गुन के उसकी पाउडर बनाई है, बिल्कुल अच्छी तरह से बाड़ी के पाउडर बननी चाहिए, और जल्दी से मिक्सर में एक मिलत में ही बन जाती है, चलो आभी हम ओट्स सिला के लिए बैटर गुनना इधर में ने एक बड़ा बाउल लिया है इसमें मैं डालती हूँ एक दही दही को हम अच्छी तदा से थोड़ा फेट देंगे अभी इसमें डालना है इस सारे मसारे खल्दी जिरा पाउडर पेस्ट के लिए नमा एक कटी हुई हरी नेच आप लाल नेच पाउडर भी डाल सकते हो आगरा कर लसंद की पेस्ट और इस सारी चीज़ों को हम पहले मिक्स करेंगे देखो विलकर इसी तरह से देखो आपको दही पसंद नहीं है तो आप इसमें नारियल का बूद भी डाल सकते हो और इसमें डालेंगे अभी हेवोट्स पाउडर इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा पाने डलके इसका अच्छी तरह से जैसे चिल्ला के लिए हम गोल बनाते हैं उसी तरह से बनना चाहिए आप इसमें लाग मेश पाउडर भी डाल सकते हो हरी मेश की पेस्ट भी डाल सकते हो मैंने हरी मेश कट करके डाली थे देखो इसी तरह से बैटर बनना चाहिए अब इसमें डालते हैं यह देड़ी सारा कटा हुआ हारा दुने है देखो और यह थोड़ा गारा बिठ रहा है मैं और पाने लगते हैं इसी तरह से बैटर होना चाहिए चलो अभी हम चिल्ला बनाते हैं तेको चिल्ला बनाने के लिए इदर मैंने पैन गरम करने के लिए अब इसमें डालते हैं थोड़ा तेल तेल दाने के बाद हम इसमें इतर बनाने के लिए जैसे आपको छोटा चाहिए बड़ा चाहिए उस साइसे आप बना सकते हो हुआ हिने छोटा ही बनाया है और इसको धीमिंग यास पर आच्छी तरह से दोनों साइट से सीखना है देखो यह उपर से आच्छी तरह से ड्राइव हो गया है और नीचे से भी आच्छी तरह से सीख गया है मैं आप इसको दूसरी साइट से पर आप दूसरी साइट से भी आच्छी तरह से सीखना है अविकासा बाउन होने तक इतना है इसको देखो हमारा इसीखल्य आच्छी तरह से सीख के अच्छी तरह से जैसे आपको छोटा चाहिए बड़ा चाहिए उस तरह से आप एक चिल्ला बना सकते हैं मैं अब एक फोड़ा बड़ा बना देखो कितनी अच्छी तरह से एक चिल्ला देख रहा है दूसरी साइट से भी इसको अच्छी तरह से हल्का सा ब्राउन होने तक सीतना है देखो इसी तरह से हमारा एक चिल्ला बनके तयार है चलो मैं भी इसको फ्लैट में निकालती है चल्दो इसी तरह से हमें सारा चिल्ला बनाते हैं देखो इसी तरह से ओट्स चिल्ला बनके परिया है बोट ही अच्छा टेस्टी और हिल्दी ओट्स चिल्ला बन गया है देखो ओट्स चिल्ला बनाते समय इसमें मैंने जादा तेल का भी यूज नहीं किया है तो जादा तेल की भी इसको जरूरत नहीं होती है, लेकिन ओट चिल्ला बनाते समय थोड़ा दियान रखना है, जब हम तबेके ऊपर चिल्ला डालते हैं, तो गैस की आग मीडियम रखना है, और मीडियम गैस पे अच्छी तरह से इसको सीखना है, जब हम इसको कल्सी से दूसरी साइट से पलचते हैं, कल्सी को एक सिपग चाता है, इसलिए नीचे की साइट जो है, इसको भी अच्छी तरह से पकाना है, और उपर से पूरा ड्राय दिखना चाहिए, अच्छी तरह से उपर से विकलत चेंच होना चाहिए, तब हम इसको दू इसी तरह से औट्स छिला बनाई है ख़ये और चिला बनाते समय में ने डही डाला है आपको दही पसंद ने तो आप कोकोनट मिल्क भी डाल सकते हो और वैसे तो पानी डालके भी आपको इसका बना सकते हो आप भी जरूर इसी तरह से ओच्छिला बनाएए खईये और हेल्दी रहिए मेरी एड़ेसिपि आपको आच्छी लगी तो जरूर लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और शेयर कीजे और मेरा दूसरा भी चानल है प्रियास लवली कीचन आप इधर क्विक करो तो इस चानल प कुछ नौन हेल्डी कुछ स्पाइस मीठा ऐसे अलग अलग तदा से इसे महिने रेसिपी बनाई है आप ओ भी चानल सब्सक्राइब चरूर करो तो फिर हम मिलते हैं नहीं एक रेसिपी के साथ तब तक के लिए बुदार आब नाइस देए